नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम आपके सामने जानकारी लेके आए हैं मकर राशी के उपर दोस्तों मकर राशी किन नाम अक्षरों पे होती है सबसे पहले हम उसके बारे में आपको बताएंगे दोस्तों जो मकर राशी होती है जिनका नाम का पहला अक्षर भो जा खी खू खे खो गा गी अगर इस अक्षर से नाम शुरू होता है तो आपकी नाम की राशी मकर राशी होती है और मकर राशी के जो स्वामी होते हैं वै होते हैं शनी देव भगवान शनी देव की पूजा इनके लिए बहुत ही शुब है इस राशी का तत्व प्रित्वी होता है ये राशी प्रित्वी तत्व की राशी होती है अगर हम बात करें मकर राशी वाले जातक के गुन एवम सभाव की ये कैसे होते हैं मकर राशी के जातकों के अंदर बहुत ही अधिक धैरे होता है ये अनुशासन और नियाई पीरिये हो इसलिए कि इस राशी के स्वामी शनी देव होते हैं और शनी देव न्याई के देवता हैं ये जातक किसी के खिलाफ न्याई नहीं होने देते ये बहुत ही महनती और अपने कारे के प्रती समर्पित होते हैं ये एक जिम्मेदर नागर की भी होते हैं ये जातक दिखने में बह बहुत दुबले बतले होते हैं ये जो भी काम शुरू करते हैं उसको पूरा करके ही शांत होते हैं ये जहातक बहुत धार्मिक और पुजा पाठ में विश्वास रखते हैं इनको गंदगी बिल्कुल भी पसंद नहीं होती चाहे ओफिस हो या घर हो ये परिवार के लिए कु अब हम बात करेंगे मकराशी के कैरियर का तो मकराशी के जो जातक होते हैं ये सरकारी और गयार सरकारी संस्था में नोकरी करते हैं ये अच्छे जज़ भी हो सकते हैं वकीर भी हो सकते हैं वग्यानिक लेखक कलागार और राजनेतकिये भी हो सकते हैं ये अच्छे शिल्प कारी भी हो सकते हैं और गाइन के क्षितर में भी हो सकते हैं इसके इलावा ये लोग टीचर भी हो सकते हैं अब बात करते हैं मकर राशी वालों को किस तरह का कारोबार बीरनस करना चाहिए मकर राशी वालों के लिए सबसाँ अच्छा कारोबार जो होता है वो शनी की वस्तुएं का होता है इसमें शनी का वस्तुएं जैसे के जूता, कैमिकल्स, तेल, खनीज, पेट्रो कैमिकल्स, इत्यादी और प्रॉपर्टी में जैसे घर और फलैट में अच्छा पैसा बना सकत कोईले का वपार भी इनके लिए अच्छा रहता है। मकर राशी के जातकों को शौट में सफलता नहीं मिलती। इसलिए इनको मेहनत करने पर ही सफलता मिलती है और जरूर मिलती है। अब बात करेंगे मकर राशी वालों का विवाहिक जीवन तो मकर राशी वालों के लिए प्रेम और शादी इनके लिए जीवन की तरह होता है। घर ग्रैस्ती की सारी जिम्मिदारी इनकी पतनी ही हमेशा निभाती है। अब बात करते हैं इनके भागशाली रतन की तो किसी भी परकार की समस्या से परिशान हैं तो कुछ रतन धारन कर सकते हैं जैसे के नीलम और नीली। इनको धारन करने से इनकी कुछ समस्या कम हो सकती है। और अगर हम उपायों की बात करें मक्राशी वालों के लिए तो इनको चाहिए के हर शनिवार को सरसों के तेल का दिया और थोड़े से उड़द की दाल शाम को शनी देव जी को चड़ाएं। और भागिशाली अंक इनका होता है चार एवम आठ और शुब दिन होता है इनके लिए दिन शनिवार और रंग इनके लिए होता है काला नीला और भूरा। हलाकि काला नीला भूरा रंग ज्यादा इस्तमाल नहीं करना चाहिए ये सक्त हिदायत दी जाती है अगर आपने नीला काला भूरा रंग इस्तमाल ही करना है तो आप सिर्फ शनिवार के दिन ही करें उसके लावा किसी भी दिन ये रंग का इस्तमाल ना करें। और मकर राशी वालों के लिए जो भाग्ये के देवता होते हैं वै होते हैं शनी देव और भगवान शीव तो दोस्तों ये छोटी सी जानकरी थी मकर राशी के उपर अगर आपको ये जानकरी अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिए हमारे साथ बने रहने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों अगली किसी जानकरी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद